हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। DRDO ने एक system का सक्सेसफुली टेस्ट किया है, यानी सफलतापूर्वक उसका परीक्षण कर लिया है। इस system का नाम है supersonic missile assisted release of torpedo, यानी अगर शॉर्ट में इसको बोले तो बोलेंगे SMART system. SMART system. अब इसमें कितने कीवर्ड है, बहुत सारे कीवर्ड है जो हम लोगों को समझना है इसमें। जैसे सुपरसोनिक क्या होता है, मिसाइल क्या होता है, और Torpedo क्या होता है, और मिसाइल असिस्टेड Torpedo क्या होता है, इतने सारे। अब इसके लिए मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं इसी अप्रैल महीने में, यानी पिछले महीने में, दो महीने में है। जैसे प्राइम मिसाइल का मैंने बनाया, जैसे अग्नि का बनाया यानी दिव्यास्त्र का, अभी हाल ही फिलहाल में रॉक मिसाइल का बनाया। इन सारे में मैं बता चुका हूं कि मिसाइल क्या होता है, उसका क्लासिफिकेशन क्या होता है on the basis of different parameter, यानी तरह तरह के आयाम पे उसका वर्गीकरण कैसे होता है। उसमें मैं बता चुका हूं कि सुपरसोनिक का वर्गीकरण स्पीड से क्या होता है। क्लियर? चलिए शुरू करते हैं न्यूज और एक एक को समझने का प्रयास करते हैं। Supersonic missile assisted release of torpedo यानी SMART system का DRDO ने सक्सेसफुली flight-tested किया है एक मई 2024 को मॉर्निंग में, लगभग साढ़े आठ बजे सुबह में। यह कहां से किया गया है? Doctor APJ Abdul Kalam island off coast of Odisha से किया गया है। SMART क्या है? एक नेक्स्ट जनरेशन, एक missile based light weight torpedo है। अब यहाँ पे मिसाइल तो आप लोगों को पता ही होता है, मिसाइल, जब मिसाइल क्या होता है कि इंटेलिजेंट मशीन होता है, इस तरह का प्रोपल्सन system होते हैं। यहाँ पे वार हेड रहता है जिसमें हथियार लगाए जाते हैं, कन्वेंशनल न्यूक्लियर, इसमें पार्ट में बटे होते हैं प्रोपल्सन system में, और ये उड़ता है। अब इसको नेचर पे दो तरह के होते हैं, बैलिस्टिक होते हैं, क्रूज होते हैं, लॉन्च पैड पे बहुत सारे आठ तरह के होते हैं, air to air, air to surface, air to coast, ये सारे मैं बता चुका हूँ, उस प्राइम में भी बताया हूँ और दिव्यास्त्र में भी बता चुका हूँ, है ना। मिसाइलें होते हैं। अब यहाँ पे समझना है, अब मिसाइल का ही एक प्रकार होता है सुपरसोनिक। सुपरसोनिक यानी मिसाइल को अगर स्पीड के आधार पर हम इसको अगर क्लासिफाई करें यानी वर्गीकरण करें तो स्पीड में यहाँ हम लेते हैं, स्पीड जो होता है यहाँ हम साउंड का स्पीड लेते हैं, और साउंड का स्पीड लेते हैं जो लगभग three three four metre per second, अगर इसको किलोमीटर में बदले तो लगभग बारह सौ से कुछ किलोमीटर पर आवर होते हैं, है ना। इससे हम कंपेयर करते हैं, अगर किसी मिसाइल का स्पीड जो है एक से लेके पांच, पांच मैक तक है, इसको इस स्पीड को मैक बोलते हैं, वन मैक, मैक तक है तो उसको सुपरसोनिक बोलते हैं, सुपरसोनिक। अगर पांच से ज्यादा हो जाए तो हाइपरसोनिक, अगर एक मैक से कम हो जाए तो सबसोनिक। आगे बात समझ में, सारी मैं बता चुका हूं। तो यह क्या है? यह है सुपरसोनिक, यानी एक से पांच मैक तक इसका स्पीड होगा। यानी इस मिसाइल की सहायता से इस Torpedo का स्पीड सुपरसोनिक हो जाएगा। यह सिस्टम को सक्सेसफुली टेस्ट किया गया है। अब यह न्यूज है। अब यहां पे इसको समझने के लिए हमको समझना पड़ेगा सबसे पहले Torpedo क्या होते हैं। मिसाइल तो पता है, सुपरसोनिक पता हो गया है ना। अगर Torpedo समझ गए तो सभी मिलके एक सिस्टम बना देंगे जिसको बताया गया SMART System. पहला वर्ड लेके इसको शॉर्ट में SMART System बोला गया। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले Torpedo क्या होता है। Torpedo Torpedo होता है, देखिए हमारे यहाँ जो सेना है तीन फ्रंट पे अभी काम कर रही है। एक तो थल सेना है जो जमीन पे काम कर रही है जिसको आर्मी बोलते हैं। एक जो सेना है जो एयरफोर्स बोलते हैं, हवा में काम करती है, है ना। और एक है जो सबसे इंपॉर्टेंट अभी है वह है नेवी। अभी नेवी इंपॉर्टेंट है, है ना। क्यों? क्योंकि इसका स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस बहुत आजकल हो चुका है। तो इस नेवी में क्या चलते हैं? सबमरीन चलते हैं, यानी जहाज। कुछ जहाज होते हैं कि पानी के सतह पे चलते हैं, कुछ जहाज ऐसे होते हैं कि पानी के नीचे भी चलते हैं। तो यह Torpedo जो है एक प्रकार का मिसाइल ही होता है और एक प्रकार का बम ही होता है, बम होता है जो सेल्फ प्रोपेल्ड होता है, यानी इसमें कि अपने इसमें फ्यूल भरा होता है, कोई स्टेज वगैरह नहीं होता इसमें, बस इसको छोड़ दिया जाता है और यह पानी के अंदर जाके और टारगेट को मारता है। मेनली टारगेट क्या होता है? सबमरीन होता है, जो दुश्मन का सबमरीन हो गया, जैसे पाकिस्तान और चाइना का हो गया। तो क्या होता है? यह Torpedo है। Torpedo क्या होता है? सेल्फ प्रोपेल्ड एक तरह का बम होता है, यानी अब इसमें खुद से ईंधन इसमें रहता है, अपने आप ईंधन रहता है जो पानी के अंदर जाके दुश्मन को मारता है। क्लियर? 2010 के बाद में ऐसा लोगों को अनुभव हुआ, क्योंकि यह Torpedo का जो रेंज होता है ना बहुत कम होता है, जैसे 10 से 40 किलोमीटर तक ही होता है, क्योंकि छोटा होता है, इस तरह का ये Torpedo ही है। तो अब इसको स्पीड बढ़ाने के लिए अगर इसको मिसाइल से भेजा जाए तो स्पीड इसको हजार किलोमीटर से भी ज्यादा हो जाएगा। ऐसा अनुभव किया 2010 में किया गया था DRDO द्वारा, और आज हमारे पास मिसाइल असिस्टेड बहुत सारी Torpedo है, जिसमें से नेक्स्ट जनरेशन का भी ये टेस्ट हुआ है। आए बात समझ में? यह हो गया Torpedo जो DRDO ने टेस्ट किया है। ठीक, अब हम आते हैं SMART System क्या होता है।
SMART तो समझ गए। अब जो SMART है वह सुपरसोनिक स्पीड जो है H means missile based light weight torpedo delivery system. आपको पता है हमारे यहाँ एक Torpedo है जो लाइट वेट है और एक वरुणास्त्र है, संस्कृत में वरुण देवता जो के नाम पे पड़ा है वरुणास्त्र, और एटीएल भी है, एडवांस Torpedo लाइट वेट, इस तरह करके। तो यह Torpedo लाइट वेट है जो 40 किलोमीटर से ज्यादा नहीं जा सकता। इसको मिसाइल बेस्ड पे अगर मिसाइल से छोड़ा जाए तो इसका स्पीड बढ़ सकता है, और इसी system को SMART System बोला गया है ना। तो उसमें क्या होता है, बहुत सारे मैकेनिज्म लगे रहते हैं Torpedo को लॉन्च करने के लिए जो सुपरसोनिक स्पीड तक ले जाता है। है बात समझ में? यानी अब लॉन्गर रेंज जो उसका अपना रेंज होता है, कन्वेंशनल रेंज होता है, उससे बहुत ज्यादा ले जाता है, तो 20 से 40 किलोमीटर। जैसे यहाँ पे है Torpedo का रेंज फ्यू किलोमीटर हो, यानी 10 से 40 किलोमीटर तक होता है, जो उसको मिसाइल के साथ SMART System के साथ 100 किलोमीटर तक ले जाया जा सकता है। अब Torpedo समझ गए, SMART समझ गए, ठीक। अब हम आते हैं, अब अगर कोई पूछे कि एक Torpedo का नाम बताइए तो वरुणास्त्र आप बोलेंगे, एटीएल बोलेंगे, हमारे Torpedo है। अब ये रहा Torpedo और ये रहा SMART System, ये रहा SMART System. Torpedo TL ताल, T for torpedo, A for advance और एल फॉर लाइट वेट, है ना। अब इसको अगर सिंगल चलाया जाए तो यह भी चलेगा, लेकिन यह 40 किलोमीटर से ज्यादा नहीं जाएगा। लेकिन इसके साथ चलाया जाए तो 1000 किलोमीटर तक जा सकता है। अब अगर दुश्मन की सबमरीन या कोई दुश्मन का कोई भी चीज अगर 1000 किलोमीटर तक अगर हमको पता चल गया, अगर यहीं से मार दिए, तो वो बेटर है कि हम वेट करें कि 40 किलोमीटर आएगा नज़दीक में तब हम Torpedo से मारेंगे। क्लियर। अब हम आते हैं इसको डेवलप कौन किया। ऑफ कोर्स DRDO लेबोरेटरी मिलके डेवलप किया। DRDO के बहुत सारे लेबोरेटरी पूरे देश में फैले हैं, जैसे defence research and development laboratory DRDL और रिसर्च सेंटर इमारत इमरत आरसीआई, दोनों हैदराबाद में है। इनका सबसे ज़्यादा इनपुट है इसमें। इनके इसके अलावा aerial delivery research and development establishment ADRD Agra में है। इसके अलावा चूंकि नेवी का है तो naval science and technology laboratory NSTL Visakhapatnam, ये तीनों चारों मिलके ने इसको डेवलप किया है, इस system को, SMART System को। क्लियर।
अब इसका फीचर क्या है, देखिए फीचर तो अभी समझ गए आप, चूंकि यह Torpedo को सुपरसोनिक स्पीड तक ले जाता है। कैसे ले जाएगा, मिसाइल से भेजेंगे तभी जाएगा वो। और यह कोस्ट से भी, किनारे से भी फायर किया जा सकता है, वारशिप से भी इसको फायर किया जा सकता है। और दूसरी बात कि इस कैनिस्टर यानी कनस्तर बेस्ड मिसाइल सिस्टम है। कनस्तर होता है किसी भी मिसाइल का, मैं किसी भी मिसाइल को पैक करके ट्रांसपोर्टेशन के लिए ले जाया जाता है। और इस जो कैनिस्टर में जो होता है उसमें इनर्ट गैस डाले जाते हैं, नोबेल गैस जाते हैं, वैसा गैस जो नॉर्मली कोई केमिकल रिएक्शन में भाग नहीं लेता है। तो कैनिस्टर में पहले इनर्ट गैस डाल दिए जाते हैं और उसके बाद में इस मिसाइल को डाल के डाल दिए जाते हैं और उसके बाद में कहीं भी ट्रांसपोर्ट कर लेते हैं, उसमें Torpedo लगा हुआ है, है ना। तो यह कनिस्टर कनिस्टर बेस्ड मिसाइल सिस्टम है जिसमें बहुत सारे सब सिस्टम है। Advance two stage solid propulsion system है, प्रेसिशन इनर्शियल नेविगेशन है नेविगेट करने के लिए, और इसके अलावा स्मूथ और सेफ लॉन्च ऑफ आर्टिकल्स है। इसके अलावा कनिस्टर का, कनिस्टर में डालने का मतलब क्या होगा, ट्रांसपोर्टेशन अच्छा हो गया, स्टोरेज अच्छा हो गया, लॉन्चिंग ऑफ मिसाइल अच्छा हो गया। यानी ट्रांसपोर्टेशन कहाँ से लॉन्च करना है तो ट्रांसपोर्ट करके यहाँ से लॉन्च कर देंगे, है ना। ट्रांसपोर्ट और उसमें जो कनिस्टर होता है उसमें इनर्ट गैस रख देते हैं। क्यों? चूंकि वह इनर्ट गैस जल्दी केमिकल रिएक्शन में भाग नहीं लेता है, तो आउटसाइड इन्वायरमेंट्स में से उसका प्रोटेक्शन हो जाता है। चूंकि कोई भी केमिकल रिएक्शन नहीं बनाता तो स्टोरेज और ट्रांसपोर्टेशन के लिए एक जगह से दूसरे जगह ले जाने के लिए बहुत अच्छा होता है, है ना। तो यह advance light weight torpedo missile जो कि पेलोड और पैराशूट बेस्ड रिलीज मैकेनिज्म पर भी यह काम करता है। आए बात समझ में? तो ये सारे फीचर हो गए SMART सिस्टम का। ये रही आपको कनिस्टर, क्या किया जाता है, इसी में उस मिसाइल को डाल दिया जाता है और बंद कर दिया जाता है, और इसमें क्या होता है, इनर्ट गैस डाल दिया जाता है, नोबेल गैस भी बोलते हैं, है ना। तो अब, अब क्या हो गया, ये कनिस्टर बेस इसको मिसाइल बोलेंगे। अब इस मिसाइल को कैरी करने में, ट्रांसपोर्ट करने में आसानी होती है। क्लियर? अब हम थोड़ा सा इसका सिग्निफिकेंस देखते हैं, महत्व क्या है। ऑफ कोर्स महत्व क्या है, यही महत्व है कि चूंकि यह Torpedo के हम मिसाइल बेस्ड मैकेनिज्म में कन्वर्ट कर दिए, या लाइट वेट Torpedo के, जो कि क्या करेगा, सबमरीन को टारगेट करेगा जो हजारों किलोमीटर पहले ही, है ना। यानी अगर उसको कन्वेंशनल रेंज देखे तो उससे बहुत ज़्यादा रेंज को यह कवर कर लेगा। यानी कोई अगर किसी तरह का कुछ इमीडिएट एक्शन की ज़रूरत होती है तो हम किसी और चीज़ का वेट नहीं करेंगे, हमारे पास torpe SMART सिस्टम है, उसी से Torpedo को फायर कर देंगे।
क्लियर। अब थोड़ा सा इसका फ्लैशबैक देखते हैं। इसका फ्लैशबैक क्या है, 2024 में या तो 1 मई 2024 को इसको टेस्ट किया गया। इससे पहले 2023 में जब अर्लियर 2023 में जब चौदहवा एरो इंडिया एक्सपो जो बेंगलुरु में हुआ था, उसी में हमारा defence research and development organisation DRDO ने प्रेसिशन गाइड मुनिशन यानी हमारे जो हथियार है उसका प्रदर्शन किया था। होता है एक्सपो, इंडिया एक्सपो होते हैं, एरो इंडिया एक्सपो, जिसमें बताया जाता है कि हमारे पास ये चीज़ है। इसके अलावा 2022 में DRDO ने new helicopter launch anti ship missile को या टेस्ट फायर किया, यानी हेलीकॉप्टर से मिसाइल सबमरीन को मारेगा या समुद्र में दुश्मन को मारेगा, या तो हो गया सबमरीन से मारेगा या कोस्ट से मारेगा, है ना। इसके अलावा इस मिसाइल का नाम क्या था, याद रखिएगा, naval anti ship missile short range, इसको नास्म एस आर बोलते हैं। तो कई बार पीटी में यही बोल देगा कि इसका क्या मतलब है, तो आपको याद रखनी पड़ेगी, है ना, नस्म एस आर। यह मिसाइल का ऑपरेशनल रेंज है, यानी 5 किलोमीटर से 55 किलोमीटर तक यह मार सकता है। क्यों? चूंकि जो नस्म एस आर है वह सब सोनिक है, सुपरसोनिक नहीं है, चूंकि लेस देन 1 मैक है। आगे बात समझ में। So this is all about the news. तो इस न्यूज में आपने क्या सीखा? सबसे पहले सीखे SMART System क्या होता है। SMART System से पहले मिसाइल तो आप लोग समझ चुके हैं, सुपरसोनिक बताया गया। इसके अलावा Torpedo क्या है ये बताया गया। Torpedo को मिसाइल से असिस्ट कर दिया गया तो क्या होगा, SMART System बन गया। SMART System का फीचर बताया गया है ना, कि फीचर क्या है उसका, उसका सिग्निफिकेंस क्या है, महत्व क्या है। इसके अलावा कुछ फ्लैशबैक भी हम लोग यहाँ डिस्कस किए, है ना। ये सारी चीज हम लोगों ने इसमें डिस्कस कर ली है। So this is all about the news. इसका पीडीएफ हमारा टेलीग्राम चैनल है TiwariGeneralStudy, इसी यूट्यूब चैनल के नाम से ही है, उस पर मैं इस पीडीएफ को डाल दूंगा और वहां से जाके देख लीजिएगा और उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो अपने दोस्तों में शेयर लाइक जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब तो कर ही लिए होंगे आप लोग। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.